Hello everyone, welcome to my channel. आप लोगों ने एक कॉमन डाउट पूछा था मेरे नीट जर्नी वाले वीडियो में कि how to do test analysis. Test analysis हम क्यों करते हैं marks इंप्रूव करने के लिए। इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि marks कैसे इंप्रूव करना है test analysis के बाद। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले एनालिसिस करना किसका है, test में जो क्वेश्चन गलत हुआ या जो क्वेश्चन सही हुआ है। तो एनालिसिस दोनों का करना है कि सही हुआ तो क्यों हुआ, गलत हुआ तो क्वेश्चन गलत क्यों हुआ। चलिए पहले बात करते हैं रॉन्ग क्वेश्चन में कि अगर गलत हुआ तो क्यों हुआ, क्या वो क्वेश्चन आता था या नहीं आता था। जैसे जो क्वेश्चन नहीं आता था उसका तो टॉपिक ही नहीं पता था, पढ़े ही नहीं थे इसीलिए नहीं आता था, तो उसका तो एक अलग केस है कि उसको पढ़ेंगे जाके समझेंगे तो वो क्वेश्चन फिर से बनने लगेगा। लेकिन लेकिन जो क्वेश्चन आता था फिर भी वो गलती हुआ तो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उसको डिस्कस करना कि आखिर वो गलती क्यों हुआ, क्या वो सिली मिस्टेक की वजह से गलती हुआ या कंसेप्चुअल मिस्टेक की वजह से गलती हुआ। जैसे सिली मिस्टेक है तो उसमें क्या गलती, क्या कम समय था इसलिए गलती हो गया, या कैलकुलेशन करने में कुछ गलती कर दिए। तो उसमें क्या करना है कि जिस समय test दे रहे हैं उस समय ज़्यादा अटेंटिव रहना है, मतलब ज़्यादा फोकस रहना है। एक हाथ में पेन लेके क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, जो भी डाटा रहे उसको अंडरलाइन करना है, उसको लिख लेना है। एकदम अटेंटिव होकर करने से सिली मिस्टेक को कम किया जा सकता है। और जो कंसेप्चुअल मिस्टेक की वजह से गलती हुआ है तो उसमें क्या था कि अगर हम क्वेश्चन मतलब गलत कॉन्सेप्ट ही हम जानते हैं, मतलब मेरा कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं, हम कुछ और ही पढ़ लिए हैं, इस वजह से गलती हुआ, या मैंने क्वेश्चन पढ़ा और उसमें गलत कॉन्सेप्ट लगा दिया, मतलब क्वेश्चन कुछ और पूछना चाहता था और हम कुछ और उसमें कॉन्सेप्ट लगा के उसको सॉल्व कर दिए, इसलिए गलती हुआ। तो इसमें क्या करना है कि सबसे पहले उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है, जाके दोबारा पढ़ना है, और उसके बाद उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू लगाना है, ताकि वो चीज़ हमेशा के लिए क्लियर हो जाए और आगे आने वाले test में वो टॉपिक गलती ना करें हम। और जो क्वेश्चन छूट गया, इसमें भी दो केस हो सकता है, या तो time management की वजह से छूट गया, या तो एग्ज़ाम के वक्त वो कॉन्सेप्ट ही भूल गए, या कॉन्सेप्ट में कंफ्यूज कर गए कि करना क्या है। time management वाला अलग केस है, उसको अलग से देखना पड़ेगा। और जो क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट भूल गए थे एग्ज़ाम के वक्त, उसमें मतलब रिवीजन की कमी है, उसमें मल्टीपल टाइम रिवीजन उसमें रिक्वायर है। जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे ताकि वो हमेशा याद रहे और अगले test में भी वो याद रहे। और जो क्वेश्चन सही हुआ, या तो वो बिल्कुल आता था अच्छे से तब तो सही हुआ, तब तो अच्छा बात है। और जो क्वेश्चन गेस करने से सही हुआ, बहुत सारा क्वेश्चन गेस करने से भी सही होता है, तो उसमें क्या करना है, उस कॉन्सेप्ट को जाके test के बाद देखना है और उससे रिलेटेड कुछ एमसीक्यू लगाना है और उसका रिवीजन भी करना है।
एनालिसिस में करना क्या है, क्वेश्चन को डिस्टिंग्विश करना है कि वो किस टाइप का क्वेश्चन है और उसको मार्क करना है। उसके बाद उसका सॉल्यूशन साइड में लिख देना है, उस क्वेश्चन के नीचे ही उसका सॉल्यूशन लिखना है और उससे रिलेटेड एमसीक्यू सब सॉल्व करना है। और वो जो क्वेश्चन को मार्क किए हैं उस क्वेश्चन को अगले जो test होने वाला है उससे पहले पढ़ के जाना है, तभी वो फ़ायदा करेगा। नेक्स्ट बात करते हैं most important, how marks will increase. Test analysis तो कर लिए लेकिन marks ही इंक्रीज नहीं हो रहा है। तो देखो, marks सडनली इंक्रीज कभी नहीं होता है। तुम किस टाइप का क्वेश्चन गलत कर रहे हो ये पता करने में तीन से चार test तुमको लगभग कम से कम लग ही जाता है, तभी तुमको पता चलता है कि हम मेजरली मिस्टेक किस टाइप का कर रहे हैं। और एक गलती जो बहुत कोई करते हैं वो क्या करते हैं, सारा क्वेश्चन सॉल्व करने का सोचते हैं और सारा क्वेश्चन सॉल्व कर भी देते हैं, आता है या नहीं आता है फिर भी मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व कर देते हैं। तो इस निगेटिव मार्किंग तो होता ही है, तो सारा क्वेश्चन कभी भी सॉल्व करना नहीं होता है। जिसमें मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट कन्फर्म उसको तो करना ही है, बाकी जिसमें सेवेंटी परसेंट तक कन्फर्म है उसको करो। और test से पहले test के लिए अपने आप को पूरा प्रिपेयर करके जाओ, मतलब जो test का सिलेबस है उसको पूरा कंप्लीट करके जाओ, तभी test में marks इंक्रीज होगा। और जो test का तैयारी होता है, जैसे एक test ख़त्म हुआ, अब नेक्स्ट संडे जैसे test है तो एक सप्ताह का गैप है, तो उसमें एक दो दिन जो test में गया उसके बाद तुरंत तैयारी स्टार्ट कर दो test का, नेक्स्ट वाले test का। और अगर पढ़ाई करते वक्त कुछ भी तुमको डाउट आता है, किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है, किसी भी कॉन्सेप्ट में डाउट आता है, तो उसको test आने से पहले उसको तुम किसी से पूछ के, टीचर से पूछ के, चाहे कहीं से भी उस डाउट को क्लियर कर लो। ऐसा नहीं करो कि अब बाद में पूछेंगे क्लियर करेंगे तो बाद में फिर कभी क्लियर होता नहीं है और लास्ट टाइम में बहुत प्रॉब्लम होता है। I think मैंने लगभग सारा केस डिस्कस कर दिया है कि किस किस टाइप का गलती test में एक एवरेज स्टूडेंट कर सकता है और उसको कैसे ठीक करना है। और अगर कुछ छूट गया हो तो आप कमेंट कर दीजिएगा, I will try to solve your queries. I am hundred percent sure अगर इसे अच्छे से follow करोगे तो marks श्योरली इंक्रीज होगा ही होगा।
आपका जो भी डाउट था test analysis को लेकर, अगर वो क्लियर हुआ हो और इस वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प मिला हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। Thanks for watching.